भारत में इन्हें लगता है डर, तुर्की में मासूस होती है शान, ऐसे है सुपरस्टार आमिर खान, मैं अभिशेट आज फिर से इत नई वीडियो में आप सभी का स्वाधत करता हूँ तुर्की जोकी भारत का कटर विरोधी देश है तुर्की जोकी भारत के खिलाफ साजिस रचने वाले आतंकवादियों को संरचन देता है काश्मीर में धारा 370 को हटाने का बिरोध करता है हमेशा भारत के खिलाफ साजिस रचने वाले देश का साथ देता है हमेशा भारत के खिलाफ जहर उगलता है हमारे देश के सुपरस्टार आमीर खान को वही तुर्की देश बहुत भाता है आमीर खान को तुर्की बहुत प्यारा लगता है आमीर खान अपनी फिल्म लाव सिंग चट्डा के शुटिंग के दौरान उसी तुर्की के राष्टपती की पतनी एमिन एदोर्गन से जाकर म पुलाकात नहीं की, क्योंकि आमीर खान की विचारधारा इसराईल से नहीं मिलती है, क्योंकि इसराईल भारत का दोस्त है, क्योंकि इसराईल भारत को समर्थन करता है, इसलिए इसराईल आमीर खान को पसंद नहीं है, पर तुर्की जो की भारत का धूर बिरोधी देश है, व और आमिर खान की वीचार धारा तुर्की से मिलती है। इसलिए आमिर खान तुर्की के राष्ट-पतिक के पत्मी से जाकर मुलाकात करते हैं। जब दिल्ली में दंगे होते हैं तो आमिर खान का कोई बयान नहीं आता है। जब अयोध्या में राम मंदिर का फैसला होता है तब आमीर खान इस पर कोई खुशी जाहिर नहीं करता है। जब हमारे देश में कोई संकट आता है तो इसमें आमीर खान का कोई बयान नहीं आता है। हम लोग समझ सकते हैं कि आमिर खान को अपने देश भारत से कितना प्यार है जो भी देश भारत का वियोध करता है वही देश आमिर खान को अच्छा लगता है तो सभी समझ सकते हैं कि आमिर खान की विचार धारा क्या है एक तरफ तो ये सत्यमेव जैते की बात करते हैं और दूसरी तरफ अपने देश के दुश्मनों का साथ देते हैं या विल्कुल गदारों वाली बात है जो की खाता है अपने देश का अगुन गाता है दूसरे देश का जिस थाली में खाएगा छेद भी उसी थाली में करेगा तो मेरा तो यही कहना है कि चार महीने लोग डाउन रहा तो प्रकृती शुद्ध हो गई इसी तरह से अगर इनकी फिल्में देखना बंद कर दो तो संस्कृती भी शुद्ध हो जाएगी तो आप लोगों की क्या राय है सुपरस्टार आमिर खान के बारे में आप अपनी राय जरूर दें जय हिंद वंदे मातरम